बिग बॉस का जो आज का एपिसोड आया था, काफ़ी ज़बरदस्त आया था और आज बहुत सारे लोगों की पोल खुली है कि कौन किसका साथ देता है और कौन पॉलिटिक्स घर में खेल रहा है और कौन हमेशा की तरह लड़ाई के बीच में टांग अड़ा लेता है। आपको बताते हैं कि आज क्या हुआ, क्या ज़बरदस्त चीज़ें हुई। सबसे पहले बात करते हैं जो कपल बन चुके हैं, गौतम सौंदर्या। जी हाँ, जिनके रिलेशनशिप को फेक कहा जाता है। कई बार इनके रिलेशनशिप पर क्वेश्चन मार्क आया है कि आखिरकार आखिरकार इनका जो रिलेशन कितना फेक है या कितना सही है। करण जौहर ने गौतम इस पर आरोप लगाए, सलमान खान ने तक ये तक कह दिया कि टीआरपी के लिए क्या ये चल रहा है, आखिरकार क्या हो रहा है। तो चलिए आपको बताते हैं, आज जब एपिसोड शुरू होता है तो गौतम के गोद में सौंदर्या बैठी होती है, उनका जो एक रोमांस जो है वो चल रहा होता है एक तरह से, और उनके रोमांस को देखकर शिव और अब्दुल रोजिक जो कि मजाक उड़ाते हैं, हँसते हैं, और उसके बाद कुछ ऐसी बातें जो कि इनके बीच में हो रही होती हैं, फिर अब्दुल रोजिक और शिव जो कि उनको देखकर हंस रहे होते हैं। लेकिन क्या ये चीज, ये जो कंटेंट दिखाया गया है, क्या ये कंटेंट बिग बॉस के घर में टीआरपी के लिए लेकर आए हैं क्या मेकर्स? क्या सबसे पहले अब ये बात सवाल उठता है कि क्या मेकर्स जो कि उन्होंने कहा है कुछ कुछ ऐसा करने के लिए, जिस तरीके से टीना और शालीन, जहाँ पर शालीन के लिए टीना ने कहा था अभी एक दो एपिसोड पहले कि बिग बॉस से कि बिग बॉस मैं शालीन से बात नहीं करूँगी, ये क्या ये मतलब जब बिग बॉस के घर में ये घुसे तो इनसे बोला गया था कि आप अपना बॉन्ड बना लेना शालीन के साथ, शालीन से कहा था कि आप अपना टीना के साथ बॉन्ड बना लेना, और अब कौन कितना सही निकल कर आ रहा है, जहाँ पर कल देखा गया कि एक ग्रुप जो कि हंस रहा था, मजाक उड़ा रहा था, लेकिन अब दूसरा ग्रुप वो कहते हैं कि कर्मा इज द बिच, तो कर्मा किसका सामने आया, जो दूसरा ग्रुप है आज वो काफी हंस रहा था, आज इतना हंसा जिसमें सौंदर्या, गौतम और गौरी नागौरी और साथ ही साथ इसमें प्रियंका चाहर चौधरी जिनकी बात को लेकर हंसे हैं आज अर्चना गौतम और सौंदर्या शर्मा जो कि उनकी आँखों में आँसू तक आ गए। तो आपको बताते हैं कि स्टार्टिंग से एपिसोड में किस तरीके से क्या हुआ, रोमांस शुरू हुआ, क्या अब इस चीज, अब इस एपिसोड को बेसिकली टीआरपी ज्यादा मिलने वाली है क्योंकि इस एपिसोड में काफी इंटरेस्टिंग चीजें हुई हैं। आपको पार्ट्स में बताएँगे जिस तरीके से गौतम और सौंदर्या का जो रोमांस चल रहा था, इसी के बाद फिर आ, क्या हुआ बिग बॉस के घर में जब आ, गौरी नागौरी पर चोरी का इल्जाम लगाया साजिद खान ने, ये कहा कि तुम चोरी से ऐसे बेसन क्यों दे रही हो, ऐसे ऐसे करके पूछ लो बेटा, पूछ लो, पूछ लो बेटा। उसके बाद फिर वो गुस्सा भी हो रहे हैं और बिग बॉस की जो प्रॉपर्टी, एक जो गेट था शीशे का, उस ग्लास का, उस गेट पर लात भी मारी है बहुत तेज, पूरा गेट हिल गया, टूट भी सकता था, कुछ भी हो सकता था। लेकिन जो गुस्सा साजिद खान ने दिखाया, जिसके बाद गौरी नागौरी ने इस बात को गुस्सा तो आ रहा था, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं एमसी स्टैन जो कि स्टन रह गए थे, वो कहते हैं कि गौरी के साथ बहुत बुरा हो रहा है और वो काफी परेशान है। वो कहते हैं भाई मुझे घर जाना है, क्योंकि वो घर में परेशान हो चुके हैं। उनका मानना है कि घर में सब फेक हैं। तो भाई बिग बॉस के घर में सभी तो फेक हैं, रियल कौन है? कोई भी रियल नहीं है। आप सब तो अभी आपको 35 दिन हुए हैं मिले हुए, 35 दिन में कौन किसको कितना पहचान लेता है, लेकिन इन घर वालों की जो असलियत है सबके सामने पहले निकल कर आ गई। और आपको बताते हैं कि इन सब में जो जेन्युइन बात करेंगे, जो असली है वो अंकित गुप्ता है, क्योंकि आज उनका बर्थडे है तो हैप्पी बर्थडे टू अंकित गुप्ता। लेकिन अंकित गुप्ता जो कि जैसे हैं वो वैसे ही हैं। वहीं प्रियंका चाहर चौधरी जो कि हमेशा फटे में टांग अड़ाने वाली जो बातें हैं वो वो करती रहती हैं। आज भी कुछ ऐसा ही हुआ जिससे प्रियंका चाहर चौधरी का मजाक उड़ाया गया है। जी हाँ, और इसी के साथ जिस तरीके से जब डिलीवरी की जब बात हुई, खाने की डिलीवरी को लेकर जब बात हुई, जब एमसी स्टैन ने अपनी दोस्त गौरी नागौरी, जिसके लिए पहले रो रहे थे एक तरह से, ये कह रहे थे गौरी के साथ काफी गलत हुआ है और गौरी को संभालो, तो ये जो चीजें हैं जिसके चलते डिलीवरी दी गई शिव ठाकरे को, ना कि गौरी नागौरी को। और यही बात बोलने के लिए अर्चना गौतम वहां पर गई। भाई एक चीज है अर्चना गौतम की, सबसे ज्यादा मोस्ट एंटरटेनिंग है, सबसे ज्यादा ब्लंट आंसर देती हैं और एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है। जो सच है वो सच है, कौन कितना सच्चा है वो सबके बारे में ये बातें रिवील कर देती हैं। किसी से भी लड़ाई करनी हो, कुछ भी करना हो, मतलब जो बात है भाई तुम उस टाइम पे चाहे वो उसके सच्चे दोस्त क्यों ना हो, उस टाइम पे अगर बात कर लेगी गलत है तो वो गलत है, सही है तो भैया सही है, अपनी बात करते रहते हैं, कंटिन्यूशन में उनकी बातें जो है वो चलती रहती हैं। वहीं किचन में कुछ ऐसा होता है जहां पर बात हो रही होती शिव ठाकरे जो कि टॉन्ट मारते हैं अर्चना गौतम को, क्योंकि जब बिग बॉस कहते हैं कि आप आपने आप उसको सबके सामने बोलो कि आपने गौरी नागौरी की कान में क्या बोला है, वही सपोले वाली जो बात थी। और ये बात फिर से प्रियंका चाहर चौधरी घुस गई लड़ाई में, क्योंकि शिव ठाकरे के साथ जो लड़ाई चल रही है प्रियंका चाहर चौधरी की, जिस पर प्रियंका चाहर चौधरी जो कि फिर से उनकी लड़ाई हो गई शिव ठाकरे पे, और वही चीज को लेकर सब हंसने लगे कि आखिरकार कितना मजाक उड़वाओगी प्रियंका चाहर चौधरी, आखिरकार क्यों बार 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 एक ही चीज को रिपीट करके, या फिर एक ही चीज को, क्योंकि हर किसी अगर कोई किसी को कुछ बोलता है, सपोज शिव ठाकरे ने अर्चना गौतम को बोला आ, सपोले वाली बात पे, तो अर्चना तो प्रियंका चाहर चौधरी ने वो बात अपने ऊपर ले ली और वो लड़ने लग गई। और उसके बाद बात अंकित गुप्ता को भैया साथ देना पड़ा कि यार अब क्या करें, अब इससे पहले उनकी लड़ाई जब हुई थी, जब निमृत ने गाली दी थी प्रियंका चाहर चौधरी को, क्योंकि जब खाने के ऊपर जब लड़ाई हुई थी, फूड पोर्शन को लेकर लड़ाई हुई थी, उसके बाद निमृत ने कुछ गाली दी, जिसके बाद फिर जब अंकित गुप्ता जब सो रहे थे तब उन्हें उन, उन्हें उठाया गया और उन्हें बर्थडे विश किया, उन्हें चॉकलेट खिलाई और ये बात कहीं ना कहीं प्रियंका चहर चौधरी को नहीं भाई। जी हाँ, क्योंकि कहीं ना कहीं वो जो जेलेसी वाली जो चीजें हैं कि यहाँ पर यहाँ पर भी प्रियंका चहर चौधरी अपने ऊपर बात ले गई, क्योंकि जब वहां पे शालीन भनोत थे, निमृत थे और वहां पर जब उन्होंने चॉकलेट खिलाई अंकित गुप्ता को, तो जब कुछ ऐसा हुआ कि इनको फिर प्रियंका चहर चौधरी को ऐसा लगा कि वो उसको चिढ़ाने के लिए उसके दोस्त अंकित गुप्ता को विश किया है, उसके साथ वो घुल मिल रहे हैं, उसको चॉकलेट खिला रहे हैं, उसको बर्थडे विश किया है। और इस बात को लेकर आखिरकार प्रियंका चहर चौधरी आखिरकार उतर ही गई। पहले वो कह रही थी कि, ते, कि तेरा बर्थडे है तो टेंशन मत ले, तो अपना मूड मत स्पॉइल कर एंड ऑल ये सब चीजें, लेकिन बाद में वो बात है निकल कर सामने आ गई। यहां पर प्रियंका चहर चौधरी गलत थी, क्योंकि एक ग्रुप है, अगर वो खेल रहा है ठीक है, तो इस बात को आप आगे भी कर सकते थे अगर आपको ऐसा लगता है, लेकिन कुछ ऐसी बात हुई नहीं तो उस चीज को लड़ाई का मुद्दा बनाना कितना सही है, जो कि प्रियंका चहर चौधरी हमेशा करती हैं। आज अंकित गुप्ता के साथ भी लड़ाई हुई, जहां पर एक तरह से अंकित गुप्ता ने आ, उनको सपोर्ट किया। बेसिकली अंकित गुप्ता का यह कहना है कि भाई मैं तो सो रहा था, वो मेरे पास आ गई, अब मैं क्या करूं, भगा तो नहीं सकता किसी को, किसी को यह तो नहीं बोल सकता कि तुम मुझे बर्थडे मत विश करो। अब प्रियंका चहर चौधरी को समझाया, लेकिन वो फिर भी नहीं मानी, वो तो फिर से अलग वही वाली चीजें थी। तो जिसके बाद शिव ठाकरे वर्सेस प्रियंका चहर चौधरी फिर से शुरू हुआ। उस, उस टाइम पे अंकित गुप्ता को साथ देना पड़ा अपनी दोस्त का कि भाई कल को ये ये ना बोले कि मेरे लिए सपोर्ट नहीं करता है ना, ये सब चीजें हैं। फिर भी कुछ ना कुछ बोला शिव ठाकरे को कि तू अपना देख, तू अपना देख, जो चीजें हैं। उसके बाद जो हंसी उड़ी प्रियंका चहर चौधरी की, उसके बाद प्रियंका चहर चौधरी को गौरी नागौरी ने उनका जो फूड का पैकेट है वो दे दिया और अर्चना गौतम ने उस बात को माना, लेकिन इतना बुरा नहीं माना, क्योंकि सुंबल तौकीर खान के सामने दो ऑप्शन थे। उनके सामने एक टीना का खाना था और दूसरा खाना था, किसका खाना था, आ, साजिद खान का खाना था। लेकिन साजिद खान को उन्होंने खाना दे दिया, फूड डिलीवर कर दिया। टीना के लिए यह कहा कि वो किचन में होती है तो वो बॉसी होती हैं, और साजिद खान सर अपने खाने के लिए काफी पर्टिकुलर है, जिसके चलते उन्होंने खाना दे दिया। उसके बाद टीना दत्ता की जो रियल फेस है निकलकर सामने आ गया। सबसे पहले आपको बता देते हैं कि टीना और शालीन के बीच में अब ये जो रिलेशन जो दिखाया जा रहा है ये सब फेक है। अब सब कुछ निकलकर सामने आ चुका है। शालीन की तरफ से वो जो अट्रैक्शन है वो हो सकता है, लेकिन टीना की तरफ से कोई अट्रैक्शन नहीं है, कुछ भी नहीं है, वो सिर्फ गेम खेलना चाहती है। और क्योंकि कल जब आ, ग्लैम अप का जो ये प्रोडक्ट है जिसमें आ, टीना का नाम नहीं आया, जहाँ पर सुम्बुल, जहाँ पर सबसे पहले नंबर पर थी प्रियंका चाहर चौधरी, सेकंड नंबर पर सुम्बुल थी और थर्ड नंबर पर निमृत थी और उनको काफी कम, बहुत कम वोट मिले हुए थे। और उसके बाद चौथे पांचवें नंबर तो कोई था ही नहीं, यानी कि टीना का कोई नाम नहीं था, जिसको देखकर टीना और निमृत जो कि सड़ गए, क्योंकि कल से ही टीना जो कि सड़ गई थी सुम्बुल से कि आखिरकार सुम्बुल तो मेकअप करती ही नहीं है, तो सुम्बुल को कैसे ग्लैम अप की तरफ से उन्हें सेकंड नंबर की जो पोजीशन है वो मिल गई। और पहले नंबर पर प्रियंका चाहर चौधरी ने तो पहले ही महफिल है वो लूट ली थी। एक करोड़ से ज्यादा लोगों ने कुछ वोट किया था प्रियंका को उस चीज के लिए कि वो ग्लैम अप की सबसे ज्यादा की खूबसूरत हैं और उन्हें 25 लाख रुपए मिलेंगे और उन्हें एडवर्टीजमेंट मिलेगी श्रद्धा कपूर के साथ करने के लिए। तो ये जो चीजें हैं जिसके चलते ये जो गुस्सा था आज टीना का फिर से निकल गया कि सुम्बुल ने आज टीना को खाना नहीं दिया। उसके बाद शालीन ने गुस्से में टीना को भी डांट दिया, आ, सुम्बुल को डांट दिया कि आखिरकार जिस लड़की ने तुम्हें सपोर्ट किया, जब तुम्हारे पापा पर बात आई तब ये लड़की तुम्हारे लिए खड़ी रही, उसके बाद भी तुमने साथ क्यों नहीं दिया, साजिद खान को क्यों तुमने खाना दे दिया। और उसके बाद टीना बात करना चाहती थी, लेकिन टीना का जो गुस्सा है वो तभी दिख गया था कि जिसमें वो कहती हैं कि वो बच्चे बच्चे my foot ये तक बोल दिया, यानी कि नहीं सुम्बुल का अब कुछ नहीं होने वाला। सुम्बुल को लेकर जो जो चीजें थी बेसिकली अब जैसे कि सुम्बुल, लेकिन कहीं ना कहीं साजिद खान का एक अलग से उनका एक ग्रुप है, फिर अर्चना गौतम, प्रियंका चाहर चौधरी, अब इनका फिर से एक ग्रुप बन चुका है, ये अलग से एक ग्रुप है। सौंदर्या शर्मा और गौतम विज, इनका इन दोनों का एक तरह से अलग ग्रुप है, लेकिन फिर भी ये दूसरे ग्रुप में जाके मिक्स हो जाते हैं। और ये शालीन भनौत के साथ और टीना दत्ता के साथ तो ये बहुत, इनका 36 का आंकड़ा है, काफी डिस्टेंस बना के चलते हैं, 36 का आंकड़ा है, तो ये सामने नहीं आते क्योंकि इन्हें पता है अगर ये उनके ग्रुप में जाएंगे तो इनकी लड़ाई हो जाएगी, क्योंकि उन उसमें सब में एक ईगो है, अलग तरह की एक ईगो है। टीना में भी एक अलग तरह के एक ईगो है। जब टीना में जो जेलेसी है वो निकलकर सामने आती है। साथ ही साथ टीना का ये कहना है कि जब मैंने सपोर्ट किया, बात सही है, सपोर्ट किया, लेकिन वो सुम्बुल का अलग डिसीजन है जिस पर टीना को गुस्सा आया और जिसके चलते टीना ने अपने असली रंग दिखाया और सुम्बुल को बताया कि तुम कितनी गलत हो। शालीन ने बताया कि तुम कितनी गलत हो। शालीन ने काफी गुस्से में, काफी वियर्ड तरीके से बात की सुम्बुल से, जिसके चलते सुम्बुल जो है वो काफी गुस्से में आ गई। और यहां तक की बात आती है कि अब जिस तरीके से बिग बॉस के घर में हर कोई अब अपना गेम खेल रहा है, जहां पर प्रियंका चाहर चौधरी अब अपना इंडिविजुअल गेम खेल रही है। प्रियंका चाहर चौधरी को नहीं चाहिए कोई सपोर्ट, नहीं चाहिए, और ऐसा लगता है कि अंकित गुप्ता से जो मन है भर चुका है कि यार क्या बंदा है, मेरा सपोर्ट तो करता नहीं है, तो इसको तो दूर रखो, ये तो कुछ ना कुछ ऐसा ही है। लेकिन कहीं ना कहीं वो उसके मन में जेलेसी है, दोस्ती है, उसके लिए रखना पड़ रहा है, मजबूरी हो चुकी है कि एक बॉन्ड जो है, अच्छा बॉन्ड बना हुआ है, इस बॉन्ड को टूट तोड़ना या इस बॉन्ड का खुद टूटना बहुत मुश्किल है, यहाँ तक कि इम्पॉसिबल है। लेकिन अंकित गुप्ता जो कि अगर कल को अगर वो उनसे बोलेंगे कि उनसे बात नहीं करना चाहती, तो अंकित गुप्ता भी शायद स्टार्टिंग में मनाएंगे, फिर बाद में वो बोल देंगे चल भाई ठीक है, तू अपने रास्ते में अपने रास्ते, इनका यही होगा। सौंदर्या और गौतम जो कि अपना एक अलग ही उनका जो अलग तरह का बॉन्ड है वो चल रहा है, रोमांटिक हो गए हैं भैया अब ये दोनों, अब रोमांटिक हो गए हैं तो अब अपने असली प्यार को ये बिग बॉस के घर में दिखाएंगे। वहीं बात करते हैं टीना शालीन जो कि फेक रिलेशनशिप चल रहा है इनका, एक जबरदस्त फेक रिलेशनशिप है, बस चल रहा है। अब क्या है आगे कुछ नहीं पता, इनके फ्यूचर तो कुछ भी नहीं है, जिस पर खुद ये बात टीना ने बोल दी है कि शालीन मैं एक लड़की हूं और मेरे कैरेक्टर पर बात आएगी, अगर मैंने कुछ ऐसा कुछ किया तो मेरे कैरेक्टर पर बात ना आए, जिसके चलते मैं इस सब चीजों से दूर रहती हूं। तो ये छत्तीस का आंकड़ा है टीना का इस चीज के लिए है। और वहीं अब्दू रोजिक को समझाया गया, आ, साजिद खान ने समझाया अब्दू रोजिक को कि निमृत के प्यार में मत पड़ना, निमृत किसी और का प्यार है, वो किसी और को चाहती है। बिग बॉस से घर बाहर निकलने के बाद वो कहीं और चली जाएगी, तुम्हारा रास्ता कहीं और होगा। कभी तुम निमृत के प्यार में पागल हो जाओ, अठारह उन्नीस साल का प्यार है, इस प्यार को इतना मत बढ़ने दो, बहुत दुख होगा, निमृत का कुछ नहीं जाएगा। बात अब्दू को समझाई और उसके बाद अब्दू जो कि समझ गए, लेकिन ऐसा लगता नहीं है क्योंकि बार बार निमृत का नाम अब्दू के सामने कोई ना कोई ले ही लेता है, मजाक के तौर पर या किसी भी के, या फिर किसी चीज के मतलब तौर पे। और यही है बिग बॉस का घर, जहां पर अब सब अपनी गेम को खेल रहे हैं। सबसे ज्यादा खाने के पीछे लड़ाई होती है, फूड पोर्शंस के पीछे लड़ाई होती है, जहां पर प्रियंका चाहर चौधरी ने कहा कि मुझे कम आलू मिले, मेरे आलू कम थे। और निमृत का ये कहना है कि वो दाल भी लेती है, वो चावल भी लेती है और चीजें लेती है, मैंने वो ग्रीन सब्जी नहीं ली, मैंने दाल चावल नहीं लिए, मैंने थोड़ा सा वो आलू की सब्जी ले ली, मैंने खाना खा लिया, तो इसमें क्या गलत हो गया, इसमें लड़ने वाली क्या बात है? आप कमेंट सेक्शन में हमें भी जरूर बताएं, आखिरकार इसमें निमृत सही है या फिर प्रियंका, या हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और आज का एपिसोड आपको कैसा लगा ये भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही मजेदार अपडेट्स के लिए।